Hello friends, welcome to my channel inspiring world. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ the warmest topic of September, motor vehicle amendment act 2019। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि मैं इसमें आपके उन अधिकारों की बात करने जा रही हूँ जो इस एक्ट ने आपको दिए हैं। साथ ही ये भी बताऊंगी कि कैसे आप भारी जुर्माने से बच सकते हैं। तो चलिए पहले बात करती हूँ motor vehicle amendment act 2019 ने क्या बदलाव लाया है। कानून उल्लंघन पर भारी जुर्माना। अगर कोई व्यक्ति शराब पीकर गाड़ी चला रहा हो तो उसे पांच सौ रुपए के बजाय दस हजार रुपए जुर्माना देना पड़ेगा। जी हाँ, दस हजार। लाइसेंस के बिना गाड़ी चलाने पर नया जुर्माना पांच हजार होगा, जो पहले मात्र पांच सौ रुपए था। अक्सर नाबालिगों को गाड़ी चलाते हुए देखा गया है, तो हो जाइए सावधान। अगर कोई नाबालिग गाड़ी चलाते हुए पकड़ा जाए या उससे कोई एक्सीडेंट हो जाए तो ऐसे में उसके गार्डियन या गाड़ी का मालिक इसके लिए जिम्मेदार पाया जाएगा। उसे तीन साल की सजा होगी, साथ ही पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी देना पड़ेगा। हाँ, यदि नाबालिग के पास लर्नर्स लाइसेंस है तो गार्डियन या ओनर इसके लिए जिम्मेदार कतई नहीं होंगे। अगर कोई इमरजेंसी एम्बुलेंस का रास्ता रोके या उसे जाने ना दे तो यह भी एक ऑफेंस है। इसके अंतर्गत आपको दस हजार रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। सीट बेल्ट ना लगाने या हेलमेट ना पहनने पर एक हजार रुपए का चालान कटेगा, जो अब तक सिर्फ सौ रुपए था। इन शॉर्ट बात करें तो फाइन लगभग दस गुना बढ़ गया है। कुछ लोगों का ऐसा मानना है यह गलत है, पर ऐसे भी लोग हैं जो इसकी सराहना करते हैं। दिलचस्प बात यह है कि सेक्शन 210 बी के तहत जो लोग इन नियमों का पालन करवा रहे हैं, वे इनका उल्लंघन करते हुए पाए गए तो उन्हें डबल जुर्माना देना पड़ेगा। अब चलिए बात करते हैं आपके अधिकारों की। न्यू अमेंडमेंट एक्ट का सेक्शन 130 कहता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करना है, ना कि देना है। अर्थात आपको सिर्फ इसे दिखाना है। जो व्यक्ति आपका चालान काट रहा है वह आपसे सिर्फ पैसे नहीं लेगा, उसे आपको चालान की रसीद भी देनी पड़ेगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि सामने वाला एक फर्जी पुलिस वाला है तो आप उसे वेरी पोलाइटली उसका आइडेंटिटी कार्ड दिखाने की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। पहले जब लाइसेंस एक्सपायर हो जाता था तो वन मंथ का ग्रेस पीरियड मिलता था, पर अब अच्छी बात यह है कि ग्रेस पीरियड बढ़ाकर एक साल कर दिया गया है। आप एक साल के अंदर कभी भी अपना लाइसेंस रिन्यू करवा सकते हैं।
आपको अपने driving licence, RC, insurance paper की हार्ड कॉपी दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। आप इसे डिजिटली भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो देर किस बात की? डिजी लॉकर और एम परिवहन ऐप डाउनलोड कीजिए और अपने आरसी, लाइसेंस आदि को सेव कर लीजिए। ये दोनों ही ऐप गवर्नमेंट द्वारा मान्यता प्राप्त हैं। अगर ट्रैफिक पुलिस आपके साथ बदतमीजी से पेश आए तो ऑफिशियली आप इनकी कंप्लेन भी कर सकते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि गाड़ी नो पार्किंग एरिया में लगी है तो ट्रैफिक पुलिस उसे टो कर लेती है, पर यदि आप गाड़ी में बैठे हैं तो पुलिस ना चालान काट सकती है ना ही टो कर सकती है। डियर फ्रेंड्स, ये कानून आपके फायदे और आपकी सुरक्षा के लिए हैं, तो इनका पालन कीजिए और सरकार की मदद कीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही अपने दोस्तों और सगे संबंधियों के ग्रुप में शेयर कीजिए ताकि वे भी अपने अधिकार जान सकें और उनका लाभ उठा सकें। Thank you so much for watching my video and take care of yourself.